प्रेंड्स मैं मेगा स्वागत करती हूँ आपका अपने यूट्यूब चैनल स्टडी विद मेगा पाठक पर फ्रेंड्स ये टेस्ट नंबर 38 मैं आप लोगों के लिए लेकर के आ गई हूँ और हम लोग बुद्धी पढ़ रहे थे आपको पता है और जो फ्रेंड्स मेरे सा अब अभी जुड़े हैं वो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें साथ में बैल आइकन है उसे आप लोग प्रेस कर दें आप रेगुलर जो है मैं वीडियो अप्लोड करती हूँ ताकि आपको उसका जो नोटिफिकेशन है वो मिल सके इसके इलाब एक छोटी सी रि यूसफुल है या नहीं तो देखे और जो लोग प्लीज टेस्ट दे रहे हैं वो लोग तो जरूर कमेंट किया करें देखे आप लोग कमेंट नहीं करते हैं कि कितने क्वेस्टन्स हैं वो आप लोगों के सही हो रहे हैं मेरे जो टेस्ट पेपर्स हैं इनका जो स्टेंडर् तो देखे प्लीज कमेंट करके बताएं कि कितने questions हैं आप लोगों के मेरे answer बताने के पहले सही हुए हैं तो प्लीज आप लोग कमेंट करें और जो लोग नए जुड़े हैं वो प्लीज चैनल को subscribe कर लें तो देखे स्टार्ट करते हैं question number one है किसने बुद्धी को अविभाज या एकल काई बताया है 비कले बी टर्मन सी इस्टर्न या डी यह तीनो तो देखे यह तीनों ही जो है बिने टर्मन इससे पहले मैंने वीडियो में आप लोगों को एकल खंड या एकल कारक सिद्धान्थ के बारे में बता दिया था उसके प्रभ़ड़ तक का नाम मैंने जो ह पर विजिट करें काफी अच्छा यूसफुल मटेरियल आपको हिंदी से रिलेटेट देखने को मिलेगा इसके अलावस साइकलोजी का तो ही वहाँ पर और एसस्टी का तो बिलकुल बहुत ही उम्दा क्वेस्चन्स हैं जो की डिरेक्टली मैंने NCRT और माधिमिक शिक्षा बोर्ड की बुक से बनाए हुए हैं वो क्वेस्चन्स आपको वहाँ पर देखने को मिलेंगे पूरा जो यह चैनल है वो टेस्ट से रिलेटेट मैटेरियल आपको प्रवाइट करवाता है केवल जो हिंदी है उसमें मैं आप लोगों को डीटेल में इस वक्त पढ़ा रही हूँ और अब हिंदी का आज जो है एक लास्ट टॉपिक जो है पदबंध वो मैं आप लोगों को अपलोड कर दूँगे उसका पार्ट नमबर बन और पार्ट नमबर टू मैं आप लोगों को कल अपलोड कर दूँगे उसके बाल बात बस जो है शिक पूरे पेपर में चारों पार्ट में होता है यानि कि एक तरीके से देखा जाए तो पूरे कम से कम भी 14 या 15 वो है हमारे उसमें कवर करता है तो बस इसी वज़े से मापने मुल्यांकन वाला टॉपिक आप लोगों को पहले करवाऊंगी तो देखिए इसका जो आंसर हो जाता A .D, यह तीनों यानि कि बिने साइमन और बिने टर्मन और स्टरन इन तीनों ने ही जो है बुद्धी को अविभाजिया एकवलिकाई बताया है प्षयन नूम्बर टू है बुद्धी का विकासात्मक सिद्दानत किस ने दिया है ? बिने B termen, C stern या D gene piaze तो देखिए एकल कारक या एक खंड सिद्दान तो इन तीनों ने दिया है तो जो विकास आतमक सिद्दान्त है वो gene piaze ने दिया है तो answer जो हो जाएगा वो हो जाएगा D gene piaze Question number 3 है Question number 3 का देखिए answer मैं answer बताऊं उससे पहले जो लोग टेस्स दे रहें वो लोग प्लीज मुझे ये बताएं कि किसको मेरा आंसर बताने के पहले question number 3 का answer पहले से याद था जरूर comment करके जाएं friends question number 3 है तरल मोजेक सिद्दान्त किस ने दिया है A. G. Thomas, B. RB. C. Spearman या D. Gene Piaze बताएं answer देखें मैं answer बता देती हूँ अभी तक I hope आपने comment कर दिया होगा कि मैडम मुझे ये पहले से पता था प्लीज comment box में comment करें question number 3 का जो answer है वो है B. RB. cattle जो तरल मोजेक सिद्दान्त था वो RB. cattle के द्वारा दिया गया था question number 4 है वर्ग घटक प्रतिदर्श सिद्दान किस ने प्रदान किया A. G. Thomas देखें बिलकुल नए नए questions हैं आपको पता चल रहा होगा कि बिलकुल नए questions है वो मैंने यहाँ पड़ लिए और इसके अलावा देखें standard high और low होना कोई matter नहीं करता actual में standard वो होना चाहिए जो हमारे exam से relevant कर रहा हो यानि कि जो questions सीध है हमारे exam में पूछे जाने की संभाव ना हो इस तरीके के questions हम लोग यहाँ पर करें हमें यहाँ पर कोई standard अपना proof नहीं करना है कि कितना cutting paper मैं बना सकती हूँ या कितना आसान paper मैं दे सकती हूँ इस तरह क मैं यहाँ कोई proof करने नहीं बैठी हूँ मैं केवल इसलिए आप लोगों को यहाँ पर जो study material है provide करवा रही हूँ ताकि सही दिशा में हमारी तैयारी हो सके और exam में वो ही चीज़े हमें देखने को मिले जो की हम तैयार करके जाएं यह ज्यादा जरूरी होता है ठीक है तो question question number 4 का जो answer है वो answer हो जाएगा आपका जी थॉमस वर्ग घटक और प्रितदर्श सिद्दान्ट जो दिया था वो जी थॉमस ने दिया था तो answer A हो जाएगा इसका question number 5 है पदानु क्रमिक या क्रमिक महत्व का सिद्दान्ट किस ने दिया था A. Serial Bird, B. Burner, C. A. और B. दोनों दोनों में से कोई नहीं तो देखें वीडियो अगर पसंद आ रहा है तो प्लीज आप लोग लाइक का बटन जो है वो प्रेस कर दें पसंद नहीं आ रहा है तो आप लोग dislike भी कर सकते हैं लेकिन पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक का बटन प्रेस करें इसके अलावा कमे क्या था त्रीखंड सिद्दान्त के प्रवरतक कौन है बहुत ही आसान question है सभी को इसका आंसर आना चाहिए तो देखे त्रीखंड जो सिद्दान्त था वो भी Spearman की देन था तो देखे Spearman ने द्विखंड सिद्दान्त तो दिया था आपको मैंने इससे पहले के वीडियो में बता दिया है जो लोग वीडियो देखे मैं आप लोगो को प्लीज रिक्वेस्ट कर रहे हूं कि जिन्हों नहीं देखे हैं वो जाकर के उन सारे वीडियो को देखे एक एक क्वेस्टन हीरे के समान है आपको बहुत ही अच्छा मैटर जो है यहां पर प्रवाइट करवाया जा रहा है और जो नए जुड़े हो प्लीज अभी ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बैल आइकन को प्रेस कर दें क्योंकि रेगुलर स्टडी का मैटीरियल जो है यहां आप लोगों को प्रवाइट करवाया जा रहा है रीट की जो है बिल्कुल स्टैंडर्ड लेवल की तयारी जो है इस चैनल पर आप लोगों को प्रवाइट करवाई जा रही है तो देखे इसका जो आंसर है वो स्पेर मैं मैंने आपको बताई दिया है कि इसका आंसर स्पेर मैं है विखंड सिद्दान्त में स्पेर मैं ने बताया था कि एक तो एस फेक्टर होता है और दूसरा क्या होता है जी फेक्टर जी फेक्टर होता है जनरल फेक्टर यानि कि सामान्य बुद्धी जो सभी में पाई जाती है और दूसरा फेक्टर होता है स्पैसिफिक फेक्टर यानि कि विशिष्ट बुद्धी जो है वो पाई जाती है लेकिन फिर स्पियर मैंने जो है एक और सिद्दान दिया त्रिखंड सिद्दान और उसमें उसने बताया कि जो बुद्धी है वो सामानी और विशिष्ट तो पाई जाती है लेकिन इनमें एक समू तत्व भी होता है समू तत्व वो होता है जो की जिसमें कुछ जो quality है वो सामान्य बुद्धी की होती है यानि कि जो quality होती है वो सामान्य बुद्धी से थोड़ी सी ज्यादा होती है उस factor में और विशिष्ट बुद्धी से थोड़ी सी कम होती है ये एक जो है समू तत्व के नाम से एक और factor उस के लावह जो प्रकार दिया था वो दियता विशिष्ट बुद्धि यानि किgli तीन तत्व उसने बता दिया थे सामान्य समू तत्व और विशिष्ट ठीक है तो इसका जो आंसर है वो है C, Thandai जिनको questions मेरे आंसर बताने के पहले आ रहे हैं वो प्लीज अपना जो है कमेंट करके जरूर जाएं कि मैडम हमारे इतने question आपके आंसर बताने से पहले सही हो गए थे question number 8 है बहुतत्व सिद्धान्त को और क्या कहते हैं a. बहुखंड सिद्धान, b. बहुखारक सिद्धान, c. परमानवाद, d. ये तीनों तो देखिए बहुतत्व सिद्धान जो है जो है वो थानडा इक का दिया हुआ है उसने ये बताया था कि जो बुद्धी होती है वो कफी सारी जो है तत्व उस में पाए जाते हैं वो किसी एक तत्व का या दो तत्व का मिश्रण नहीं होती है बलकि काफी सारी तरह की बुद्धी के तत्व जो है उसमें पाई जाते हैं तो इस सिद्धान्त को उसने बहु खंड सिद्धान्त, बहु कारक सिद्धान्त, परमानुवाद, बालुकावाद इसी तरह के नामों से बुलाया है तो देखें ये सारे ही नाम जो है बहुत अत्व सिद्दान्त के हैं तो आंसर हो जाएगा डी ये सभी question number 9 है बहुत ही important question है last year पूछा गया है last read का paper अगर आप उठा करके देखेंगे तो उसमें बहुत बुद्दी सिद्दान्त आपको देखने को मिलेगा question देखें इसका जो answer है I hope आप सभी को आता होगा तो मैं इसका answer बता देती हूं Harvard Gardner जो है इसके प्रवरतक थे बहुत बु तरी तंत्र की बात हो रही है आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा तरी खंड आते ही तो इस पियर मैं आंसर हो जाएगा और तरी तंत्र आते ही तो बताईए कौन सा answer रहेगा जो लोग test जे रहें वो लोग answer guess करें देखें इसका जो answer है वो है C Sternberg जो सूचना प्रक्रम सिद्दान्त या जिसे त्री तंत्र सिद्दान्त भी कहते हैं वो सिद्दान्त जो है Sternberg ने प्रदान किया था तो answer इसका C हो जाएगा question 11 है समू तत्व सिद्दान्त या प्रात्मिक मांसिक योग्यता सिद्दान्त देखें समू तत्व सिद्दान्त को एक और नाम से जाना जाता है प्रात्मिक मांसिक योग्यता सिद्दान्त आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा मेरे questions भी आप लोगों को ध्यान रखन जैसे कि यहाँ पर बताया है मैंने 0 वह नेकिन समु तत्व सिद्दान्त किस ने प्रदान किया था तो देखर समु कारक की बात नहीं हो रही है समु कारक सिद्दान तो तैल यह थ्यां दी इन समु तत्व घलने थे थाय आपको यह शब्द याद सिद्दान्थ भी कहते हैं वह स्टर्णबर्ग सॉरी वह थर्स्टन और कैली इन दोनों के द्वारा दिया गया था तो जो आंसर हो जाएगा वह जाएगा सी और भी दोनों मुझे जरूर कमेंट करके बताएं कि किसको इसका अंसर मेरे अंसर बताने के पहले आता था इसका जो आंसर है वो है गिलफर्ड गिलफर्ड ने जो है त्रियायामी या द्रियामी सिद्दान्थ दिया था आप सभी को बताए कि बहुत ही फेमस सिद्दान्थ है बुद्धी के सिद्दान्थ में ये सरवादिक famous सिद्दान्थ है गिलफर्ड का त्रियायामी सिद्दान्थ तो देखे, question number 13 हम लोग देखते हैं देखे, 12 का answer मैंने बताई दिया है, C हो जाएगा question number 13 हम देखते हैं गिलफर्ड ने बुद्धी को कितने चर्णों वाली प्रक्रिया बताया है तो देखे, गिलफर्ड ने बुद्धी को जो है तीन चर्णों वाली प्रक्रिया बताया है तो जो इसका answer हो जाएगा, वो हो जाएगा B, तीन चर्णों वाली प्रक्रिया question number 14 है देखे अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा है तो प्लीज अभी like कर दें और इसके अलावा अगर आप लोगों को लग रहा है थोड़ा भी के वाकई में एक अच्छा channel है एक सही information आपको provide करवा रहा है और आपकी help कर रहा है तो प्लीज जो channel है उसे subscribe कर लें इसके लावा जो bell icon है उसे भी आप साथ में press कर दें देखे question number 14 है गिलफर्ट के तीन चरणों में समाहित कौन कौन से तत्व हैं तो देखे कौन कौन से तत्व हैं जो तीन चरणों में आते हैं तो देखे विशेवस्तु संक्रिया और उत्पाद ये तीनों ही जो है गिलफ में इनके answers को बिठाएं अच्छे तरीके से बार-बार रिपीट करके देखें देखें बहुत ही helpful साबित होंगे आपको जिस दिन आपका रीट का पेपर होगा आप मेरे चैनल को जरूर याद करेंगे तो देखे question number 15 है विशेवस्तु संक्रिया और उत्पाद में तत्वों याद रखना है पिर साथ में याद रखना है कि 5 x 4 x 6 देखें इसका तरीका में बता देती हूं 4 5 6 होता है ना बस 5 को उठा करके 4 के आगे रख देना है तो यह answer हो जाएगा ठीक है ना तो यह कुल तत्व जो है 120 हो जाते हैं अगर हम इने multiply करेंगे तो 120 हो जाएगा जो कु सुद्धी से रिलेटेड जो है पार्ट नंबर 3 यहीं पर समाप्त होता है पार्ट नंबर 4 में आप लोगों के लिए कल लेकर क्या होंगी देखें मेरे साथ जुड़े रहे हैं लगातार आपको जो SST का जो टेस्ट नंबर 54 है 53 टेस्ट में ले चुकी हूं 54 टेस्ट कुछ देर में आप लोगों के लिए अपलोट कर दूंगी और साथ में जो है आज मैं आप लोगों के लिए हिंदी में जो है पदबंध का पार्ट वन लेकर आई हूं और मुल्यांकन का जो टॉपिक है उसका भी पार्ट वन में आप लोगों के लिए अपलोट कर दूंगी देख टॉपिक्स एक तो आएगा पदबंद का पार्ट वन और इसके अलावा मुल्यांकन का पार्ट वन आप लोगों के लिए अप्लोड कर दिया जाएका तो लगातार आप मेरे साथ जुड़े रहें तैयारी करते रहें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में धन्यवाद